गुड मॉर्निंग सेवेंथ क्लास हम लोग इंग्लिश में फोर्थ चैप्टर पढ़ रहे थे how man deceived the creator इंसान ने भगवान को कैसे धोखा दिया। ठीक है? इसमें हमने पढ़ लिया था कि भगवान ने जो लाइट एलिमेंट थे वो यूज़ करके बहुत ताकत वाला, शक्ति वाला एक जानवर बनाया और जो कि वास्तव में एक घोड़ा था हॉर्स था। आगे हम लोग पढ़ते हैं क्या हुआ। The creator used excess of the wind ईश्वर ने, भगवान ने हवा को बहुत ज़्यादा यूज़ किया घोड़ा बनाने में एक्सेस यानी ज़्यादा मात्रा में उसको यूज़ किया हवा को एंड द स्काई एलिमेंट्स और आकाश तत्व को भी यूज़ किया। That made the new animal dashing and freedom loving इसे नया जानवर कैसा बना, बहुत ही शानदार और स्वतंत्रता चाहने वाला बना। It would run a race with the wind ये हवा के साथ दौड़ लगा सकता था रेस कर सकता था। It would dash to the point where sky meets earth और ये ऐसी जगह तक भी जा सकता था जहाँ पर आकाश और धरती मिलते हुए प्रतीत होते हैं। Many animals ran to pounce on a prey कई जानवर भागते हैं, लेकिन किसके लिए? To pounce on prey pounce का मतलब क्या होता है? पाउंस का मतलब होता है अटैक ऑन यानी अपने शिकार। शिकार जो होता है ना, जैसे शेर होता है, उसका शिकार हिरण है तो वो उस पर क्या करता है? अटैक करता है। पाउंस यानी अटैक करना प्रे यानी शिकार पर। उसके लिए भागते हैं कुछ जानवर। But it had no such purpose लेकिन घोड़े का तो ऐसा कोई उद्देश्य ही नहीं था कि उसको अपने शिकार को पकड़ना है। It loved only to run and to run as though it was eager to fly away from its own self यह केवल दौड़ना ही चाहता था और इतना दौड़ना चाहता था जैसे कि इसको खुद से ही उड़कर कहीं दूर जाना हो। द क्रिएटर वॉज़ डिलाइटेड ईश्वर बहुत खुश हुए in his special creation delighted यानी खुश हुए। अपनी इस विशेष रचना को देखकर ही नेम्ड इट हॉर्स उन्होंने इसका नाम क्या रखा? हॉर्स रखा। To some animals the creator gave forests to live in कुछ जानवरों को ईश्वर ने रहने के लिए जंगल दिए। To some he gave lakes and seas और कुछ जानवरों को उसने झीलें और समुद्र दिए। But as he had a fancy to watch the horse running as animals an aimless race fancy का मतलब क्या होता है? फैंसी यहाँ पर दे रखा है। A feeling that you would like to have और टू डू समथिंग किसी काम को करने की इच्छा। <clears throat> तो ईश्वर को शुरू से ही ये इच्छा रही थी कि वो घोड़े को देखना चाहते थे। कैसे? Watch the horse running as an aimless race घोड़े को मतलब उद्देश्य रहित रेस देखना चाहते थे कि बहुत दूर तक बिना किसी टारगेट के वो दौड़ता रहे, ऐसे देखना चाहते थे। ही असाइंड टू इट तो उन्होंने उसको क्या नाम किया, उसके नाम क्या कर दिया? एंड ओपन फ़ील्ड खुले मैदान उसको दे दिया कि ठीक है, तुम अब खूब दौड़ो।
ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग। On the other side of that field lived man उस मैदान के दूसरी तरफ़ इंसान रहता था। God made the country man made the town भगवान ने क्या बनाया? देश बनाया और मनुष्य ने क्या बना दिया? कस्बा बना दिया, टाउन यानी शहर बना दिए। Man had made well built houses with provision to gather and store things इंसान ने क्या बनाया? घर बना लिए। किस उद्देश्य से? कि वो इकट्ठा कर सके और चीज़ों को उसमें स्टोर कर सके। ऑफ़ डेली यूज़ यानी डेली यूज़ की जो चीज़ें थी उनको। Of rare use and show pieces of his greed किस डेली यूज़ की चीज़ें रेयर यूज़ की बहुत कम काम में आने वाली चीज़ें एंड शो पीस भी उसने उसमें रखे। शो पीस किस चीज़ के थे? ग्रीड उसके लालच के शो पीस थे। डिसीट यानी धोखा, छल के शो पीस थे और बड़े बड़े अपनी बहादुरी के शो पीस वो रखता था अपने घरों में। He had to travel on foot and carry his burden on his back उसको पैदल चलना पड़ता था और अपना सारा बोझा अपने पीठ पर लाद कर चलना होता था। As he saw the horse जैसे उसने घोड़े को देखा he made a plan to capture it तो उसने उसको पकड़ने का प्लान बनाया। So that he can ride on its on it with its burden on his back जिससे कि वो उसके ऊपर सवारी कर सके और अपना बोझा भी उसके पीठ पर लाद सके। ठीक है? तो ये हमने क्या पढ़ा आज? हमने पढ़ा कि ईश्वर ने हवा और आकाश तत्व को घोड़े को बनाने में यूज़ किया और उसको जैसे कि बाकी जानवरों को रहने के लिए समुद्र देते हैं और जंगल दिए हैं, उसी तरह से घोड़े को एक मैदान दे दिया, खुला मैदान। उस मैदान की दूसरी तरफ़ इंसान रहता था जो चीज़ें इकट्ठी करने में विश्वास करता था और अपने लालच के, धोखे के और बहादुरी के शो पीस भी उसके अंदर रखता था। ठीक है? तो उसने घोड़े को पकड़ने का प्लान बनाया और जिससे कि वो उसके ऊपर सवारी कर सके और अपना बोझ उसके ऊपर लाद सके। बाकी हम पढ़ेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय एवरीवन। और आप क्या करेंगे, हार्ड वर्ड्स को अपनी कॉपी में लिखकर उसको लिखेंगे, लर्न करेंगे उसको। Okay, bye.